हेलो दोस्तों, welcome back with the new video. दोस्तों अभी मैंने अपनी स्क्रीन पर tradingview का टर्मिनल ओपन कर रखा है एंड आप सभी लोग भी tradingview का यूज़ करते होंगे जब आपको यहाँ पर एनालिसिस करना होता है एंड एनालिसिस करने के बाद कोई भी ट्रेड लेना होता होगा। लेकिन जब आप ट्रेड लेते होंगे तो आपका जो ब्रोकर का ऐप है आप उसके ऊपर जाके अपना वहाँ पर ऑर्डर पंच करते होंगे या तो अपने सिस्टम पे ही उनका वेबसाइट ओपन करते होंगे एंड वहाँ से जाके अपने ऑर्डर्स एग्जीक्यूट करते होंगे। बट अभी ये काम आपके लिए धन ने बहुत ही आसान कर दिया है। आप डायरेक्टली अपने tradingview के टर्मिनल से ही buy and sell orders place कर सकते हो, जिसको मैं आज की वीडियो में आपके साथ करके भी दिखाऊंगा। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको नीचे देख सकते हैं चार ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। यहाँ पर एक है ट्रेडिंग पैनल, आप इस पर क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पर आपको अलग-अलग ब्रोकर्स के नाम देखने को मिल जाएंगे जिनको आप यहाँ पर tradingview के साथ लिंक कर सकते हैं एंड फिर आप वहाँ पर ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो धन का नाम आपको टॉप पे दिख जाता है। तो अभी आपको धन के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर क्लिक करना है कनेक्ट के ऊपर, जिसके बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा एंड यहाँ पर आप अपना धन का अकाउंट लॉगिन कर लीजिएगा। यहाँ पर सिंपली आपको अपने धन के मोबाइल ऐप से ये क्यूआर कोड स्कैन करके साइन इन कर लेना है। आप अपने मोबाइल ऐप पर आइएगा, लेफ्ट हैंड साइड से अपनी प्रोफाइल को ओपन कीजिएगा एंड वहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉगिन टू डेस्कटॉप का, आप उस पर क्लिक कीजिएगा। एक क्यूआर कोड स्कैनर ओपन होगा, उससे आप यहाँ पर ये क्यूआर कोड स्कैन कीजिएगा, देन आपका जो अकाउंट है वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली लॉगिन हो जाएगा। तो अभी अगर आपका धन का डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, आप उस पर से क्लिक करके सबसे पहले तो अपना धन का डीमैट अकाउंट ओपन करवा लो, जिसके बाद आप ये tradingview के खास फीचर्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ पर मैंने अपने धन के अकाउंट को लॉगिन कर लिया है। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो अकाउंट नेम भी लिख के आ जाता है। उसके नीचे आप देख सकते हो चार अलग अलग ऑप्शन आपको और देखने को मिलते हैं। एक है पोजिशन टैब, जहाँ पर आपको आपकी पोजिशन दिख जाएंगी। देन इसके बाद है ऑर्डर सेक्शन, जहाँ पर आपके जो भी ऑर्डर्स पंच होंगे उनकी डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिलेंगी। देन है अकाउंट समरी एंड देन है नोटिफिकेशंस लॉग। तो अभी मैं इस पैनल को थोड़ा यहाँ फिलहाल मिनिमाइज करता हूँ एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर रखा है एंड बैंक निफ्टी अभी ट्रेड कर रहा है 47,600 के जोन में। एंड सबसे पहले तो आप अपना एनालिसिस कर लीजिए जिस भी इंडेक्स के ऊपर आप ट्रेड करना चाहते हैं। जैसे कि अभी मुझे लगता है कि बैंक निफ्टी ये 47,600 का जोन यहाँ पर ब्रेक नहीं करेगा, ये एक अच्छे सपोर्ट की तरह काम करेगा एंड यहाँ पर से ये एक बड़ा सा रिवर्सल इसमें पॉसिबल है। तो यहाँ पर अभी मैं क्या कर सकता हूँ, एक एट द मनी का या फिर इन द मनी का एक कॉल ऑप्शन बाय कर सकता हूँ। तो फॉर एग्जाम्पल मुझे यहाँ पर अगर 47,600 का ही एक कॉल ऑप्शन बाय करना है तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या सर्च करूँगा कि बैंक निफ्टी 47,600। जैसे ही मैं सर्च करता हूँ आपके सामने देख सकते हो अलग-अलग ऑप्शंस आ जाते हैं। यहाँ पर जो मैं बाय करना चाहता हूँ वो आज की एक्सपायरी का बाय करना चाहता हूँ, तो आज है 15 मई, तो आप देख सकते हो बैंक निफ्टी इंडेक्स ऑप्शंस 15 मई का कॉल है ये 47,600 की स्ट्राइक प्राइस का। तो मैं इस पर लेफ्ट क्लिक कर देता हूँ एंड इसका चार्ट आप देख सकते हो पीछे यहाँ पर ओपन हो जाता है। तो अभी आप देख सकते हो इसकी जो प्राइस चल रही है, इसका जो प्रीमियम चल रहा है वो करीबन 35 या 36 रुपीज़ के अप्रॉक्स चल रहा है। अभी अगर मुझे इसे बाय करना है तो यहाँ पर आपको टॉप में लेफ्ट हैंड साइड में बाय एंड सेल बटन देखने को मिलना चाहिए, बट यहाँ पर नहीं देखने को मिल रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सेटिंग्स में जाएंगे। राइट हैंड साइड में आप देख सकते हो एक सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको। यहाँ पर आप चार्ट सेटिंग्स के ऊपर क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पर आप ट्रेडिंग वाले टैब में आइएगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं बाय एंड सेल बटन्स का एक ऑप्शन मिलता है, इसको मैं चेक कर देता हूँ। देन है इंस्टेंट ऑर्डर प्लेसमेंट, इसको भी मैं चेक कर देता हूँ। फिर है प्ले साउंड्स फॉर एग्जीक्यूशंस, यानी कि जब भी कोई ऑर्डर आपका एग्जीक्यूट होगा तो उसका साउंड आपको सुनाई दे, तो इसके लिए मैं इसको भी ओके कर दूंगा एंड ओके पे क्लिक कर दूंगा। तो अभी आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड में टॉप में आपको एक सेल का बटन ये देखने को मिल रहा है, इसके राइट में आप देख सकते हैं ये बाय का बटन देखने को मिल रहा है। इनके बीच में आप देख सकते हो एक क्वांटिटी का भी टैब है, तो यहाँ पर ये जो क्वांटिटी वन लिखी है दैट मीन्स यहाँ पर एक लॉट बाय होगा। जैसे अभी मैं वन के ऊपर जब क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हो यहाँ पर आप क्वांटिटी अपनी खुद से मैनुअली एंटर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप एंटर कर सकते हो जितनी भी लॉट आपको बाय करने हो। पहले से ही आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस भी देखने को मिल जाते हैं। फिलहाल हम लोग वन के साथ ही कंटिन्यू करेंगे एंड यहाँ पर हम लोग बाय वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। जब हम बाय बटन पे क्लिक करते हैं आप देख सकते हो ऑर्डर मेरा एग्जीक्यूट हो चुका है करंट मार्केट प्राइस पे। एंड यहाँ पर आपको अभी लेफ्ट हैंड साइड में नोटिफिकेशंस भी देखने को मिले थे। एंड यहाँ पर आप क्लियरली राइट हैंड साइड में एक चीज़ देख सकते हो कि कितना आपका प्रॉफिट चल रहा है, वो आपको यहाँ पर बिल्कुल क्लियरली यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके साथ ही आपकी जो पोजीशन है वो किस जगह पर एग्जीक्यूट हुई है, यानी कि कितने प्राइस पर एग्जीक्यूट हुई है, वो भी आप यहाँ पर से देख सकते हैं। हमने जो अभी बाय किया वो 36.75 पे बाय किया है, तो वो डिटेल यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर नीचे जहाँ पे आपका ट्रेडिंग पैनल था, जब आप इसको फिर से ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो नोटिफिकेशंस लॉग में आपको सारी नोटिफिकेशंस दिख जाती हैं। अभी हमने ऑर्डर प्लेस किया था तो वो आप देख सकते हो दिख जाता है। देन इसके बाद हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ था वो भी आप यहाँ पर से देख सकते हो। इसके साथ ही ये अभी हम पोजीशंस वाले ऑप्शन पे जब आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी पोजीशन आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर ये पोजीशन हमने बनाई है लॉन्ग साइड की, हमने कितने पे बाय किया है वो एवरेज प्राइस आप देख सकते हो, कितना प्रॉफिट या फिर लॉस चल रहा है वो आप यहाँ पर से देख सकते हो। इसके साथ ही जो भी ऑर्डर्स आप पंच करेंगे वो ऑर्डर्स वाले सेक्शन में आपको देखने को मिलते हैं। अभी हमने ये बाय ऑर्डर एग्जीक्यूट करवाया था तो ये बाय ऑर्डर की डिटेल्स हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। अभी इसको हम वापस से मिनिमाइज करते हैं एंड यहाँ पर जब आपको अपनी पोजीशन को क्लोज करना होगा तो आप यहाँ पर सेल बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं, उससे भी जो आपकी एक्टिव पोजीशन होगी वो स्क्वायर ऑफ हो जाएगी। इसके साथ ही यहाँ पर आपको एक क्रॉस का ऑप्शन देखने को मिलता है, ये भी क्लोज पोजीशन का एक ऑप्शन है, तो आप यहाँ पर से भी क्लिक करके अपनी इस पोजीशन को बिल्कुल क्लोज कर सकते हैं। इसके साथ ही जब आप यहाँ पर अपना कर्सर लेके आते हैं तो आप देख सकते हो एक और ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, यह है रिवर्स पोजीशन का ऑप्शन। रिवर्स पोजीशन से क्या हुआ कि यहाँ पर जैसे मैंने अभी फिलहाल लॉन्ग पोजीशन अपनी बनाई है, जब मैं रिवर्स पोजीशन पे यहाँ पर क्लिक करूंगा तो मेरी एक सेल की पोजीशन एक्टिव हो जाएगी। ऐसा हम लोग किस केस में कर सकते हैं एंड हमारा उससे बेनिफिट होता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर हमने सपोर्ट देखा तो हमने इस जगह पे अपना एक बाय पोजीशन बनाया, लेकिन हमें देखने को मिला कि इस वाले प्राइस जोन पे यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बना हुआ है। तो अगर हमारा एनालिसिस ये कहता है कि इसका प्राइस यहाँ तक तो जाएगा लेकिन अपने रेजिस्टेंस जोन पे आके वापस से एक रिवर्सल ले सकता है, तो जैसे ही मार्केट अपने रेजिस्टेंस जोन तक जाएगा तो वहां पर आप अपना रिवर्स पोजीशन पे क्लिक करके अपनी पोजीशन को रिवर्स कर सकते हैं एंड फिर मार्केट के नीचे गिरने पे भी प्रॉफिट कमा सकते हैं। पोजीशन को क्लोज करने का एक और तरीका मैं आपको बता देता हूँ। ये तो आप देख सकते हो मैंने कॉन्ट्रैक्ट का चार्ट ओपन कर रखा था, यहाँ पर मेरी पोजीशन एक्टिव है।
अभी मैं वापस से बैंक निफ्टी वाले चार्ट पे आ जाता हूँ, क्योंकि आफ्टर ऑल बैंक निफ्टी के स्पॉट चार्ट के बेसिस पर ही मैं अपनी पोजीशंस बना रहा हूँ। तो यहाँ पर मेरे एनालिसिस के हिसाब से 47,700 के जोन पे एक रेजिस्टेंस है। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि 47,600 पे सपोर्ट ले सकता है, तो मार्केट ने इस जगह पे कहीं पे सपोर्ट लिया एंड यहाँ पर मैंने अपनी पोजीशन भी बनाई। एंड अभी बैंक निफ्टी 47,700 के जोन तक जाता हुआ हमें दिख रहा है। तो जैसे ही जोन तक आएगा मैं अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर लूँगा। तो इसके लिए नीचे से मैं वापस से अपना ट्रेडिंग पैनल ओपन करूंगा एंड यहाँ पर ये जो मेरी पोजीशन एक्टिव है इस जगह ही आप राइट हैंड साइड में देख सकते हो, आपको एक क्रॉस का ऑप्शन देखने को मिलता है, ये है आपका क्लोज करने का ऑप्शन। तो आप डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक करके भी अपनी एक्टिव पोजीशन को क्लोज कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हम अपने रेजिस्टेंस जोन या फिर टारगेट तक पहुंच चुके हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पर अपने क्रॉस पे क्लिक कर दूंगा एंड अपनी पोजीशन को क्लोज कर लूंगा। एंड अभी आप देख सकते हो मेरी पोजीशन क्लोज हो गई, ऑर्डर एग्जीक्यूशन के नोटिफिकेशंस आप देख सकते हैं आ चुके हैं। एंड यहाँ पर जब हम वापस से ऑर्डर्स वाले सेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी ऑर्डर हिस्ट्री दिख जाती है। ये रहा हमारा सबसे पहले वाला बाय ऑर्डर एंड ये रहा हमारा सेल ऑर्डर। ये हमने 36.75 पे बाय किया एंड ये 67 रुपीज़ पे हमने इसे स्क्वायर ऑफ कर दिया। तो कुछ इस तरीके से आप डायरेक्टली यहाँ पर अपने tradingview के टर्मिनल से ही ट्रेड कर सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ पर अपने धन के अकाउंट को लिंक करना होगा। तो अभी अगर आपका धन का अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, आप उस पर से क्लिक करके सबसे पहले तो अपना धन का डीमैट अकाउंट ओपन करवा लो। देन उसके बाद आप डायरेक्टली अपने tradingview के टर्मिनल से ट्रेड करिए, फिर उससे आपको अलग-अलग डिवाइसेस या फिर अलग-अलग टैब्स का यूज नहीं करना पड़ेगा। सो दैट्स इट गाइज. अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।